क्या ट्रामाडोल को clonazepam के साथ दे सकते हैं या फिर नहीं दे सकते हैं? एक ऐसा सवाल है हर प्रैक्टिशनर के दिमाग में रहता है। कई सारे पेशेंट्स उनके पास आते हैं जिनको clonazepam देने की ज़रूरत होती है, जैसे क्लोनाफिट आती है, zero point two five M G होता है, zero point five M G होता है। तो ये क्यों दिया जाता है clonazepam? जब किसी पेशेंट को एंजाइटी रहती है, बहुत ही ज़्यादा बेचैनी रहती है, चिंता में रहता है, तनाव में रहता है, जिसकी वजह से नींद नहीं आती है। जब किसी को इंसोम्निया हो जाता है, नींद ना आने की बीमारी हो जाती है, तब ऐसे पेशेंट्स को clonazepam डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। ये डॉक्टर के पर्चे पर मिलने वाली मेडिसिन है, ऐसे आपको मेडिकल स्टोर पे नहीं मिलेगी, क्योंकि इसका लोग मिसयूज भी करने लगते हैं, नशे के लिए इसका इस्तेमाल करने लगते हैं। इसीलिए clonazepam आपको डॉक्टर की सलाह पर ही लेनी चाहिए। clonazepam शॉर्ट टर्म के लिए दी जाती है, जैसे कि अगर बहुत दिनों से पेशेंट को नींद नहीं आ रही, चार पाँच दिन हो गए, दस दिन हो गए, रात रात भर जगता रहता है, जिसकी वजह से और भी कई सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि भूख नहीं लगती है, जब नींद नहीं आएगी तो थकान रहेगी, सुस्ती रहेगी, पूरा दिन काम में मन नहीं लगेगा, उल्टा सीधे दिमाग में विचार आएंगे, जिसकी वजह से बीपी पर भी इफेक्ट होता है, जैसे कि बीपी बहुत ही ज़्यादा बढ़ भी सकता है और बीपी लो भी हो सकता है, पल्स रेट बढ़ सकती है। तो clonazepam इसलिए दी जाती है। और जो ट्रामाडोल होता है दोस्तों, ट्रामाडोल एक opioid मेडिसिन है, यानी कि इसमें मॉर्फिन होता है, जिससे कि पेशेंट का जो दर्द होता है वो कम हो जाता है। ट्रामाडोल ऐसे ही नहीं दिया जाता है कि आपके पास कोई पेशेंट आया, उसको दर्द हो रहा है, घुटने में दर्द हो रहा है, बॉडी में कहीं पर भी दर्द हो रहा है, आपने ट्रामाडोल दे दिया। ट्रामाडोल इंजेक्शन भी आता है, टेबलेट्स भी आती हैं, सिंगल भी आता है और कॉम्बिनेशन में भी आता है, जैसे कि पैरासीटामोल के साथ में भी आता है टेबलेट फॉर्म में। लेकिन जो इंजेक्शन होता है इसमें सिर्फ ट्रामाडोल ही होता है। ये ऐसे ही किसी को नहीं दिया जाता है, ओटीसी मेडिसिन नहीं है, ये भी डॉक्टर की सलाह पर मिलने वाला इंजेक्शन है या फिर टैबलेट है ट्रामाडोल। इसको जनरल पेन में इस्तेमाल नहीं करते हैं, जैसे कि हल्का फुल्का सरदर्द हो रहा है, बॉडी में कहीं पेन हो रहा है, आपने ट्रामाडोल दिया, ऐसा नहीं किया जाता है। जब एन एस ए I Ds जो होते हैं, नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लामेटरी जो ड्रग्स होते हैं, जो नॉन opioid होते हैं, ये लेने से भी दर्द नहीं जा रहा है, जैसे कि बहुत दिनों से कॉम्बीफ्लेम ले रहा है पेशेंट, एसिक्लोफेनेक ले रहा है, डाइक्लो ले रहा है, आइबुप्रोफेन ले रहा है, तो ये जो मेडिसिन्स होती हैं, जब इनको लेने से भी दर्द कम नहीं होता है और लगातार दर्द बना रहता है, बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है, तो इस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ट्रामाडोल प्रिस्क्राइब किया जाता है। ट्रामाडोल जो इंजेक्शन होता है इसको आईवी या फिर आईएम यानी कि इंट्रावेनस या फिर इंट्रामस्कुलर पेशेंट को दिया जाता है। बहुत ही ज़्यादा पेन हो रहा है, उल्टियाँ हो रही हैं, पेट में दर्द हो रहा है, तो इस कंडीशन में पेशेंट को इन्फ्यूज़न लगा दिया जाता है, आईवी फ्लूइड लगा दिया जाता है, उसी में ट्रामाडोल इंजेक्शन डाल दिया जाता है, जिससे कि धीरे धीरे पेन कम हो जाता है। अगर उल्टियाँ हो रही हैं, इमसेट दे सकते हैं, पेंटॉप दे सकते हैं, तो उसके साथ में ये इंजेक्शन दिया जाता है।
लेकिन अगर सिर्फ पेन हो रहा है, कोई अदर प्रॉब्लम नहीं है, तो आईएम दे सकते हैं। मास में इसका इंजेक्शन टू एम एल का आता है, 50 mg लगा सकते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, इस इंजेक्शन को लगाने से पहले आपको पेशेंट का बीपी जरूर चेक कर लेना चाहिए, सेचुरेशन कितना, ऑक्सीजन कितनी है, पल्स रेट कितना है। तो ये चेक करना काफ़ी ज़रूरी होता है। अगर पेशेंट का बीपी ज़्यादा लो है, पल्स रेट स्लो चल रही है, तो इस कंडीशन में इंजेक्शन बिल्कुल भी ना लगाएं। बहुत ही ज़्यादा नींद लगने लगती है, मुंह सूखने लगता है, पल्स रेट और कम हो सकती है। इसके अलावा पेशेंट को दौरे जैसे, झटके जैसे आ सकते हैं इस इंजेक्शन को देने से, और पेशेंट सो सकता है, लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन भी हो जाती है अगर इस इंजेक्शन को बीपी लो अगर ज़्यादा है दिया जाता है। तो इसीलिए हमेशा आईवी ड्रिप चल रही होती है, इन्फ्यूजन होता है, उसी में डाल दिया जाता है, जिससे कि बीपी भी मेंटेन रहता है और इंजेक्शन अपना अच्छे से वर्क भी करता है। तो आईवी फ्लूइड देना काफ़ी ज़रूरी है। और जो इंजेक्शन होता है दोस्तों, हॉस्पिटलाइज पेशेंट में ही दिया जाता है। ये नहीं कि ओपीडी में आया, अपने ट्रामाडोल लगा दिया और वो घर चला गया, ऐसा नहीं। पेशेंट को एडमिट करना होता है, उसको रोकना होता है पाँच छः घंटे तक, तो क्लिनिक पे या फिर हॉस्पिटल में रोकना होता है, तभी ट्रामाडोल इंजेक्शन देना चाहिए। अगर आपने ओपीडी में इंजेक्शन लगा दिया ट्रामाडोल का, वो पता चला रास्ते में गया, बेहोश हो गया, गिर गया, चक्कर आ गए, नशा आ गए, इसके साइड इफेक्ट भी होते हैं। अगर ट्रामाडोल का overdose हो जाता है, यानी कि जितना डोज पेशेंट को देना चाहिए वेट के हिसाब से, एज के हिसाब से, अगर overdose हो जाता है तो पेशेंट उठ भी नहीं पाता है, इतनी ज़्यादा उसको वीकनेस लगने लगती है, चलने फिरने में प्रॉब्लम होने लगती है। जैसे ही पेशेंट उठ के बैठता है उसको चक्कर आते हैं और उल्टियाँ शुरू हो जाती हैं, और इसके साथ ही बहुत ही ज़्यादा नींद जैसी लगती है, हमेशा सुस्ती लगती है, बहुत ही ज़्यादा पेशेंट को वीकनेस महसूस होती है। और इसके साथ ही अगर ट्रामाडोल को clonazepam के साथ में अगर दे दिया जाए बाई चांस, तो ये बहुत ही कंडीशन लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है, पेशेंट को जान का खतरा हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी clonazepam जो होता है वो सीएनएस पे वर्क करती है, पेशेंट को नींद आती है, एंजाइटी को दूर करती है। ट्रामाडोल भी सीएनएस को डिप्रेस कर देता है, जिसकी वजह से ये दोनों इंटरेक्ट कर सकते हैं, इसीलिए साथ में clonazepam ट्रामाडोल नहीं देना चाहिए। दोस्तों जो ट्रामाडोल होता है, ये जो ब्रेन में सिग्नल्स जाते हैं वो रोक देता है, जिससे कि ब्रेन में ये एहसास नहीं होता है कि दर्द कहाँ पर हो रहा है, इसलिए पेशेंट का दर्द जो होता है वो बंद हो जाता है। ये तभी दिया जाता है जो बाकी मेडिसिन से पेन किलर जो होती हैं उनसे दर्द अगर नहीं जा रहा है तब ट्रामाडोल दिया जाता है। तो दोस्तों आपको समझ में आया होगा ट्रामाडोल क्या होता है, किस तरह से देना चाहिए, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, clonazepam के साथ दे सकते हैं या फिर नहीं दे सकते हैं। अगर इससे रिलेटेड और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। इंस्टाग्राम मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं।